हेलो एवरीवन, नमस्कार। स्वागत है आपका आपके अपने चैनल MLT Education Point पर। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है कि आप सभी स्वस्थ हैं। डॉक्टर अब्दुल कलाम ने एक बहुत ही अच्छी बात कही है कि इंतजार करने वालों को बस उतना ही मिलता है जितना कि मेहनत करने वाला छोड़ देता है। तो इसी शानदार सुविचार के साथ आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है एमएलटी फील्ड में। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं DMLT first year के बारे में। देखिए, डीएमएलटी एक बहुत ही अच्छा कोर्स है और आज मैं आपको बताने वाली हूँ DMLT first year में जो स्टूडेंट, देखिए मैं समझ सकती हूँ कि या तो आपने एडमिशन अभी लिया होगा डीएमएलटी में या फिर आप एडमिशन लेने जा रहे होंगे। तो एडमिशन लेने के पीछे आपका कोई ना कोई एम होगा, अपना कोई सपना होगा, सभी का अपना अपना एम होता है। आपका क्या है आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। तो डीएमएलटी एक बहुत ही अच्छा कोर्स है और इस कोर्स से रिलेटेड देखो आपने अभी एडमिशन लिया है तो आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है और यही बातें अगर आपने मेरी मान ली तो एमएलटी फील्ड में आपको शिखर तक लेकर जाएगी। तो उन सभी बातों के बारे में जो आपको ध्यान रखना है शुरुआत से ही, उनके बारे में आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे। देखिए, मैं खुद लास्ट सिक्स ईयर से एमएलटी फील्ड में काम कर रही हूँ, मैं अपने जीवन से संतुष्ट भी हूँ, सेवाएं दे रही हूँ। तो आप भी कैसे अपने जीवन में इस कोर्स को लेकर सफल हो सकते हैं उसके बारे में बात करेंगे। देखिए, अक्सर ऐसा होता है कि स्टूडेंट कोर्स में एडमिशन ले लेते हैं और कहीं ना कहीं लैब ज्वाइन कर लेते हैं, क्योंकि अक्सर इंडिया में ऐसा ही होता है कि एडमिशन लेने के बाद जैसे तैसे आप पास हो जाते हैं, डिग्री डिप्लोमा ले लेते हैं और कहीं ना कहीं लैब ज्वाइन कर लेते हैं और पाँच दस हजार में आप नौकरी करने लग जाते हैं। तो आपको ऐसी गलती नहीं करना है। मतलब आप प्रैक्टिस के लिए या प्रैक्टिकल के लिए लैब ज्वाइन कर सकते हैं, पर अपनी थ्योरी को पीछे नहीं छोड़ना है। यही थ्योरी आपको आगे जाकर काम आने वाली है। और अगर आपने इस कोर्स में सारी चीजें अगर कवर करके चले, मीन्स थ्योरी और प्रैक्टिकल अगर दोनों पर आपने फोकस किया ध्यानपूर्वक पूरी मेहनत और लगन के साथ, अगर आपने इस पर पढ़ाई, इसमें पढ़ाई कर ली, तो ये आपको यूं मानकर चलिए कि हंड्रेड परसेंट जॉब की गारंटी देता है। ठीक है, तो इसी शुरुआत के साथ हम आपको बताने वाले हैं DMLT first year का ऑनलाइन कोर्स के बारे में और syllabus के बारे में, क्योंकि खासकर उन स्टूडेंट के लिए ये है जो कॉलेज नहीं जा पा रहे हैं, जिनकी कॉलेज में पढ़ाई नहीं हो रही है या फिर मजबूरी में उनको लैब ज्वाइन करना पड़ रहा है। देखिए, कॉलेज में भी ऐसा ही होता है, मैं सभी कॉलेज के बारे में ऐसा नहीं कह रही हूँ, लेकिन अक्सर ऐसा होता है कि वहां पर आपको फीस भी आप जमा करवा देते हैं, सारी चीजें अच्छी चल रही होती है, पर आपको उतना फोकस नहीं किया जा रहा है आप पर, मतलब कि आपकी पढ़ाई पर फोकस नहीं किया जा रहा है। बाकी सारी चीजें तो दुनियादारी की चल रही है, पर पढ़ाई जो आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है आप उसी पर फोकस नहीं कर रहे हैं। तो उन्हीं स्टूडेंट के लिए MLT Education Point लेकर आया है DMLT first year का ऑनलाइन कोर्स। तो मैं सारी चीजें आपको बताऊंगी, शुरुआत आपको कैसे करनी है, किन किन चीजों पर ध्यान देना है। देखिए, एमएलटी फील्ड में MLT Education Point के द्वारा कई स्टूडेंट का सिलेक्शन हुआ है।
और उन स्टूडेंट के सिलेक्शन के बाद ये निचोड़ हमने निकाला है, उनके जो सफलता का राज है मैं आपको बता रही हूँ कि उन्होंने शुरुआत से मेहनत करी है। तो शुरुआत से आप जितना ध्यान देंगे आपको बाद में उतनी कम परेशानी आएगी। और आप देख रहे हैं कि 2024 में वैकेंसी का भरमार है, आगे भी बहुत सारी वैकेंसी आने वाली है। तो आप अभी से अपनी मेहनत जो है वो चालू कर दीजिए, अपना एक टाइम टेबल बना लीजिए। सारे सब्जेक्ट हम पढ़ेंगे, बेसिक टू एडवांस लेवल पर पढ़ेंगे। बस लास्ट दो बातें आपको मैं बताने वाली हूँ, उसके बाद में फिर कोर्स और syllabus के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। देखिए, बहुत सारे स्टूडेंट का हमारे पास कॉल भी आता है वैकेंसी निकलने के बाद कि मैम वैकेंसी निकल गई है, हम कैसे तैयारी करें, समय हमारे पास बहुत कम है, एग्जाम डेट आ गई है। तो आपको ये गलती नहीं करना है। आप अगर अभी से मेहनत करेंगे, शुरुआत करेंगे, तो उस वक्त सबसे बड़ा तो प्रेशर वही रहता है कि एग्जाम का प्रेशर आपके माइंड में कि इतनी सारी चीजें सामने हैं, इतना syllabus सामने है और उसको कवर कैसे किया जाए इतना कम समय में। तो आपको ये परेशानी नहीं आएगी अगर आप शुरुआत से ही सारी चीजों को लेकर चलेंगे। तो चलिए दो इंपॉर्टेंट बातें जो मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप जो भी पढ़ेंगे, ठीक है, तो हमें थ्योरी प्लस प्रैक्टिकल दोनों पर फोकस करना है। थ्योरी प्लस प्रैक्टिकल दोनों पर फोकस करना है, ठीक है। तो थ्योरी भी आपकी उतनी ही इंपॉर्टेंट है जितना कि आपका प्रैक्टिकल इंपॉर्टेंट है। तो कई स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो प्रैक्टिकल पर ज्यादा ध्यान देते हैं, थ्योरी पर ज्यादा ध्यान नहीं देते। लेकिन अगर आपने थ्योरी अच्छे से पढ़ी है तो फिर प्रैक्टिकल आपको समझ में आ ही जाएगा। दूसरी बात यह है कि हम बेसिक टू एडवांस पढ़ेंगे, बेसिक टू एडवांस पढ़ेंगे। ऐसा नहीं है कि आप DMLT में हैं तो आपको बिल्कुल बेसिक लेवल का पढ़ाया जाएगा, और आपको बेसिक लेवल पढ़ना भी नहीं है, आपको डिटेल ही पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि हमें केवल पास होने के लिए नहीं पढ़ना है, आपको पढ़ना है आपके नॉलेज के लिए, गवर्नमेंट जॉब के लिए, क्योंकि हम देख रहे हैं कि कंपटीशन बढ़ता जा रहा है तो हमें अपना भी लेवल बढ़ाना पड़ेगा। तो बेसिक टू एडवांस लेवल तक लेकर चलिए, ताकि आप कहीं अगर लैब भी ज्वाइन करते हैं तो आपको ये परेशानी नहीं आए और आप कॉन्फिडेंट रहे। हमेशा अगर आपके पास में नॉलेज है तो आप हमेशा कॉन्फिडेंट रहेंगे। कोई भी चीज अगर आप सीख भी रहे हैं तो उस चीज को सीखने में भी आपको आसानी होगी अगर आपको उसके बारे में पहले से पता है तो, ठीक है। तो ये दो चीजें आपको याद रखनी है, थ्योरी और प्रैक्टिकल दोनों पर फोकस करना है, बेसिक टू एडवांस हमें पढ़ना है। तो अब हम बात कर लेते हैं फाइनली आपके कोर्स के बारे में और आपके syllabus के बारे में। तो पहले मैं आपको DMLT first year में जो आपका syllabus रहने वाला है उसके बारे में बता देती हूँ, then फिर हम कोर्स के बारे में डिस्कस करेंगे। देखिए, syllabus की बात करी जाए तो हर यूनिवर्सिटी का syllabus अलग-अलग होता है। टॉपिक तो आपके वही रहते हैं, बस सब्जेक्ट का थोड़ा बहुत डिफरेंस होता है। तो आपकी यूनिवर्सिटी का syllabus क्या है, आप हमारे इस syllabus से मैच कर लीजिएगा। ये syllabus आपको हमारी एप्लीकेशन पर मिल जाएगा। एप्लीकेशन और टेलीग्राम भी आप जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि सारी इंफॉर्मेशन आपको वहीं पर मिलती है।
और टेलीग्राम और आपको एप्लीकेशन की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं और आपका syllabus एप्लीकेशन पर जाकर देख सकते हैं और मैच कर लीजिएगा। और उसके बाद अगर आपका थोड़ा syllabus चेंज रहता है तो आप हमें, मैं आगे व्हाट्सएप नंबर बताने वाली हूँ, उन पर मैसेज कर दीजिएगा, तो उसका कुछ ना कुछ सॉल्यूशन हम जरूर निकालेंगे। देखिए syllabus के बारे में बात करें तो हमने यहाँ पर आपका DMLT first year के syllabus में चार सब्जेक्ट इंक्लूड किए हैं, anatomy and physiology. So anatomy and physiology के बारे में हम क्या पढ़ते हैं, ये सब्जेक्ट ऐसा है जो कि आपको सबसे पहले पढ़ना पड़ता है, क्योंकि अगर आपने ये पढ़ा तो बाकी के सब्जेक्ट आप समझ पाएंगे और उनको समझने में आपको आसानी होगी। तो हम सारी चीजें आपको बताएंगे, इवन हम प्रैक्टिकल जो है आपका वो भी हम थ्योरी में आपको बताएंगे कि किस तरीके से ये सारी चीजें होती है, लैब में कैसे परफॉर्म करी जाती है, हर एक कॉन्सेप्ट आपका क्लियर किया जाएगा। ठीक है, तो एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी में हम ह्यूमन बॉडी के बारे में पढ़ते हैं कि ह्यूमन बॉडी का स्ट्रक्चर किससे मिलकर बना हुआ है, वो कैसे काम करता है, ये सारी चीजें जो भी सिस्टम से आपकी बॉडी के ऑर्गन से उनके बारे में हम पढ़ेंगे। हेमेटोलॉजी, हेमेटोलॉजी में हम क्या पढ़ते हैं, आपके ब्लड के बारे में पढ़ते हैं, आपकी जो ब्लड सेल्स है उनके बारे में पढ़ते हैं, ब्लड सेल्स कितनी होती है, और भी बहुत सारी चीजें ब्लड से रिलेटेड आपकी हेमेटोलॉजी के अंदर आती है, उनको भी हम कवर करेंगे। नेक्स्ट आता है आपके बायोकेमिस्ट्री। देखिए बायोकेमिस्ट्री जो है हमने फर्स्ट और सेकंड दो पार्ट में लिया है। DMLT first year में आपको बायोकेमिस्ट्री फर्स्ट मिलेगी और सेकंड ईयर में आपको सेकंड मिलेगी। तो बायोकेमिस्ट्री फर्स्ट में हम पढ़ने वाले हैं जो आपकी बेसिक चीजें हैं, मीन्स प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, लिपिड, इन सारी चीजों के बारे में समझेंगे। लास्ट में टेस्ट बचेंगे, हम उनको बायोकेमिस्ट्री सेकंड में कवर करेंगे। इसी प्रकार माइक्रोबायोलॉजी, देखिए यहाँ पर माइक्रोबायोलॉजी फर्स्ट है, तो माइक्रोबायोलॉजी की कई सारी ब्रांचेस होती है, तो आधी ब्रांचेस हम आपके DMLT first year में पढ़ेंगे और बाकी की जो रिमेनिंग है वो हम डीएमएलटी सेकंड ईयर में कवर करेंगे। और इस तरीके से हम हर एक टॉपिक को बेसिक टू एडवांस लेवल तक आपके हर एक कॉन्सेप्ट को क्लियर किया जाएगा और हम पढ़ेंगे। तो चलिए अब हम फाइनली आपके DMLT first year के कोर्स के बारे में बात करने वाले हैं। बहुत ही अच्छा कोर्स है, बहुत ही अच्छे फीचर्स इसके हैं। ऑनलाइन कोर्स का देखो एक सबसे आ, अच्छा फायदा ये है कि आप कहीं पर भी बैठकर आप अपना लेक्चर चालू कर सकते हैं, अपनी क्लास कंटिन्यू कर सकते हैं। उसमें आपको कोई ज्यादा सुविधाओं की जरूरत नहीं है, बस आपके पास में मोबाइल होना चाहिए। और आपको क्या-क्या इसमें मिलने वाला है आप वो देख लीजिए। देखिए कई सारे फीचर्स जो है आपको DMLT first year में मिलने वाले हैं। सबसे पहला है digital video lecture. Digital video lecture आपको प्रोवाइड करवाए जाएंगे और इन वीडियो लेक्चर को आप एप्लीकेशन के अंदर डाउनलोड भी कर पाएंगे। जहां पर आपको वाईफाई कनेक्शन मिलता है वहां पर आप डाउनलोड करके ऑफलाइन एप्लीकेशन के अंदर देख पाएंगे। तो ये एक अच्छा फीचर है। सारी क्लासेस हम basic to advance digital classes पढ़ेंगे। अब देखो हम चाहे कितना भी अच्छा आपको पढ़ा ले, हम तो हमेशा यही कोशिश करते हैं कि आपको अच्छा से अच्छा प्रोवाइड करवाएं।
लेकिन पढ़ना आपको पड़ेगा बेटा, क्योंकि एक टीचर आपको गाइड कर सकता है आपको क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, लेकिन मेहनत आपको करनी पड़ेगी। हम आपको घोल के तो नहीं पिला सकते, पीना तो आपको आपके हाथ से ही पड़ेगा, ठीक है। तो हम आपका रास्ता क्लियर कर देते हैं, मार्ग क्लियर कर देते हैं, आप मंजिल तक पहुंचना आपका काम है, पीछे से हम धक्का आपको लगाते रहेंगे। चलिए, कंप्यूटराइज्ड पीडीएफ नोट्स आपको मिलने वाले हैं। जो लेक्चर हम पढ़ेंगे उसी लेक्चर के नीचे आपको उसका पीडीएफ नोट्स भी मिल जाएगा। और सबसे अच्छा फीचर जो MLT Education Point आपके लिए लेकर आया है, कई सारे हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट के लिए एक सॉल्यूशंस लेकर आए हैं कि आपको पीडीएफ नोट्स जो है वो हिंदी प्लस इंग्लिश में मिलने वाले हैं। तो सबसे बड़ी समस्या हिंदी मीडियम वालों की खासकर यही रहती है कि मैम हम हिंदी मीडियम से हैं और सारा कंटेंट इंग्लिश में है, हम कैसे पढ़ें, कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है। तो उनके लिए ये है कि देखो आपका इंग्लिश में कंटेंट है तो आप उसको हिंदी से कंपेयर करके पढ़ सकते हैं, तो आपको समझने में आसानी होगी, ठीक है। बाकी सारी चीजें धीरे धीरे करके आपको समझ में आ, आने लग जाएगी। टेस्ट सीरीज की बात करी जाए तो टेस्ट सीरीज भी आपको इसमें मिलेगी, जो हम पढ़ेंगे उसकी प्रैक्टिस भी आपको करवाई जाएगी कि आपने कितना पढ़ा है, आपको कितना याद है, आप कितने पानी में हैं, ये सारी चीजें देखी जाएगी। हम भी देखेंगे और आप खुद भी देखोगे। सो टेस्ट सीरीज भी आपको मिलने वाली है। ओल्ड पेपर, जितनी भी यूनिवर्सिटीज है उन यूनिवर्सिटीज का, बहुत सारी यूनिवर्सिटी, सबका तो नहीं कर सकते, पॉसिबल नहीं है, पर जितना हमसे हो सका आ, वो आप हमने कलेक्ट किया आपके जो ओल्ड पेपर है उनको, तो वो आपको प्रोवाइड करवाएंगे ताकि आपको एक एग्जाम का पैटर्न पता चल सके कि किस तरीके के क्वेश्चंस आपके किस यूनिवर्सिटीज में पूछे जाते हैं। अगर आपके पास हैं तो आप हमें व्हाट्सएप नंबर यहाँ पर दिए हुए हैं, इन पर सेंड कर सकते हैं, ठीक है। तो ओल्ड पेपर भी आपको इसमें मिलने वाले हैं। bilingual कोर्स मिलेगा, ये जो पूरा कोर्स है आपका bilingual रहेगा, मीन्स टेस्ट सीरीज भी आपको हिंदी प्लस इंग्लिश में मिलेंगे, PDF notes Hindi plus English में मिलेंगे, जो लेक्चर हम आपको समझा रहे हैं वो भी आपको हिंदी प्लस इंग्लिश में समझाया जाएगा, ठीक है। तो बाइलिंगुअल्स आपका कोर्स रहेगा। वन ईयर की वैलिडिटी, एक साल की वैलिडिटी आपको इसमें मिलने वाली है। आप जब से ज्वाइन करते हैं, अगर आप आज से ज्वाइन करेंगे तो आपको एक साल की वैलिडिटी मिलेगी, ठीक है जी। यहाँ पर देखिए ये व्हाट्सएप नंबर दिए हुए हैं, अगर आपको कोर्स से रिलेटेड, एप्लीकेशन से रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए, कोई भी इशू अगर आपको हो तो आप इन व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर है आपके double nine double seven double zero two four five seven. तो इन व्हाट्सएप नंबर पर आप संपर्क कर लेना, देर सवेर आपको इसका जवाब जरूर मिलेगा आपके सवालों का। तो ये व्हाट्सएप नंबर यहाँ पर दिए हुए हैं, ये सारा फीचर्स आपके कोर्स का है। अब फाइनल बात हम कर लेते हैं यहाँ पर कि मैम DMLT first year का प्राइस क्या रहने वाला है। तो प्राइस देखो यहाँ पर है आपका दो हजार नौ सौ निन्यानवे।
तो इसमें आपको एक साल की वैलिडिटी मिलेगी। ये प्राइस आपका पूरा एक साल के लिए है। बहुत सारे स्टूडेंट को भी ये प्राइस ज़्यादा भी लग रहा होगा, मैं समझ सकती हूँ, मैं खुद एक मिडिल क्लास फैमिली से हूँ। पर बेटा देखो, ये आपके जीवन का एक इन्वेस्टमेंट है, आपके शिक्षा का इन्वेस्टमेंट है, जो कि आपको जीवन भर काम आएगा। जो आप नॉलेज उससे लेंगे वो आपको जीवन भर काम आएगा। और ये दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे आपको चालीस से पचास हजार रुपये महीने के दे सकते हैं, अगर आपने पूरी मेहनत लगन के साथ अच्छे से इस कोर्स को पढ़ा तो, ठीक है। तो बस आपको यही सारी चीजें आपको बतानी थी DMLT first year के कोर्स के बारे में। तो कोर्स के बारे में हमने डिस्कस किया, syllabus के बारे में डिस्कस किया, और syllabus का शॉर्ट मैंने आपको यहाँ पर बताया कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं। बाकी डिटेल syllabus हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ने वाले हैं, जहां पर हर एक टॉपिक को मैं आपको बताऊंगी कि कौन-कौन सा टॉपिक हम इस syllabus में रखेंगे, कौन से सब्जेक्ट में आपका कौन-कौन सा टॉपिक रहने वाला है। तो बस इसी आशा के साथ और इसी उम्मीद के साथ कि आप अच्छे से मेहनत करेंगे, अच्छे से तैयारी करेंगे, आपके बेहतर भविष्य के लिए हम शुभकामनाएं देते हैं और हम हमेशा आपके साथ में हैं, आपके साथ हैं और हमेशा आपके साथ रहेंगे। बस आप अच्छे से अपनी तैयारी कीजिए, मेहनत कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.